तो स्वागत है आप सभी का अपडेट टॉक्स के एक और नए फ्रेश एपिसोड में। आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे Samsung के उन डिवाइसेस के बारे में जिन डिवाइसेस में new software update Samsung ने रिलीज किया है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। साथ ही चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला अपडेट है एम थर्टी फोर के लिए two hundred eighty one M B का अपडेट है। फरवरी 2024 का लेटेस्ट security patch मिल जाता है और ये पहला डिवाइस बन जाता है एम थर्टी फोर जिसमें कि Samsung ने इंडिया में फरवरी का security patch update release किया है। और इस अपडेट के अंदर Samsung ने डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। साथ ही यहाँ पर कुछ बग्स को भी फिक्स किया गया है, तो अपडेट कीजिए। अगला अपडेट है ए ट्वेंटी थ्री के लिए two hundred thirty one M B का अपडेट है, जनवरी का security patch है। और इस अपडेट के अंदर Samsung ने डिवाइस की सिक्योरिटी को इंप्रूव किया, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो अगर आप ए ट्वेंटी थ्री डिवाइस यूज करते हैं तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। साथ में कुछ बग्स को भी यहाँ पर फिक्स किया गया है जो one U I six point zero update के साथ हमें देखने को मिल रहे थे। अगला अपडेट है एम थर्टीन के लिए one hundred seventy two M B का अपडेट है, जनवरी का security patch है। और इस अपडेट में Samsung ने डिवाइस को लेटेस्ट सिक्योरिटी के साथ प्रोटेक्ट कर दिया है, साथ में डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। और ये एम थर्टीन का फर्स्ट software update है one U I six point zero update के बाद। तो यहाँ पर जो भी बग्स और प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उन बग्स को यहाँ पर फिक्स किया जा रहा है, तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो अगला अपडेट है एम थर्टी वन एस के लिए। बात करें अपडेट फाइल की तो one hundred seventy eight M B का अपडेट है, जनवरी का security patch है। और इस अपडेट में Samsung ने डिवाइस की सिक्योरिटी को इंप्रूव किया, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया गया है, डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इंप्रूव किया गया है। तो ये डिवाइस 2020 में लॉन्च हुआ था और चार साल बाद भी इसको अभी अपडेट मिल रहे हैं दोस्तों, तो ज़रूर से अपडेट कीजिए। यहाँ पर सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया गया है। अगला अपडेट है एफ सिक्सटी टू के लिए। बात करें अपडेट फाइल की तो one hundred ninety nine M B का अपडेट है, जनवरी का security patch है। और इस अपडेट में Samsung ने डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया है, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। इसके अलावा गूगल प्ले सिस्टम अपडेट जो है वो जनवरी मंथ का वो रिलीज कर दिया गया है, सेवेंटी एम बी का अपडेट है। तो अगर आपके डिवाइस में एंड्रॉयड 14, एंड्रॉयड 13, 12, 11 या फिर एंड्रॉयड 10 है तो आप गूगल प्ले सिस्टम अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर गूगल जो है वो सिक्योरिटी को इम्प्रूव करता है और लेटेस्ट यहाँ पर जो सिक्योरिटी अपडेट है गूगल की तरफ से वो रिलीज करता है, तो अपडेट कीजिए।
तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो कर दीजिएगा लाइक, चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।